Good morning friends, मैं doctor V K Mishra from Gastro Liver Hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. ये बार-बार बात होती है कि आपको iron ठीक मात्रा में लेना चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि आप डॉक्टर के यहाँ जाते हैं, आपकी खून की जांच होती है, डॉक्टर आपको बताते हैं कि आपको एनीमिया है, आपके बॉडी के अंदर तो iron की डेफिशिएंसी हो गई है और आपको iron डेफिशिएंसी एनीमिया डेवलप हो गया है। ये जो iron डेफिशिएंसी एनीमिया है किसी भी एज पर डेवलप हो सकता है। In iron deficiency anemia is one of the important issues. ये एक क्वेश्चन खड़ा करता है कि हमें और DAILY BASIS पर iron कितना लेना चाहिए, कहां से लेना चाहिए और कैसे लेना चाहिए। ये क्वेश्चन भी खड़ा करता है कि iron वास्तव में क्यों जरूरी है हमारी बॉडी के लिए। नाउ जहां तक iron का सवाल है, iron is a mineral. ये जो मिनरल है हमारी बॉडी यूज करती है दो कामों के लिए। नंबर वन, ये हीमोग्लोबिन बनाने के लिए इंपॉर्टेंट है। नंबर दो, ये मायोग्लोबिन बनाने के लिए इंपॉर्टेंट है। जो हीमोग्लोबिन है ये ऑक्सीजन को कैरी करता है पूरी बॉडी में इधर से उधर, और जो मायोग्लोबिन है ये वास्तव में ऑक्सीजन सप्लाई करता है हमारी मसल्स को या मांसपेशियों को। iron और भी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि हमारी बॉडी में जो हार्मोन्स बनते हैं, जो टेंडन्स हैं या लिगमेंट्स बनते हैं, इन सबको बनाने में जो iron है is one of the very important mineral, तो इसलिए iron इंपॉर्टेंट हो जाता है। नाउ अगर आप एडिक्वेट अमाउंट में iron नहीं ले रहे हैं तो कैसे पता लगेगा? इन द बिगिनिंग, शुरुआत में आपको कुछ भी पता नहीं लगेगा, इसलिए कि शुरुआत में एक स्टेज ऐसी आएगी कि जो आपको iron की जरूरत है आपकी बॉडी आपके यहां जो स्टोर है iron के उनमें से निकालती रहेगी। जो iron है जो स्टोर में से निकालेगी तो स्टोर कहां है? स्टोर लिवर के अंदर है, स्टोर मसल के अंदर है, तो इनमें से जो iron है आपकी बॉडी निकाल के यूज करेगी। लेकिन एक स्टेज ऐसी आएगी कि ये जो स्टोर्स हैं ये भी खाली हो जाएंगे। अगर ये स्टोर्स भी खाली हो जाएंगे तो आपके जो रक्त कोशिकाएं हैं या रेड ब्लड सेल्स हैं उनका जो प्रोडक्शन है वो नीचे आ जाएगा। अगर रेड ब्लड सेल्स नीचे की तरफ वो बनने लगेंगी तो आपको एनीमिया डेवलप हो जाएगा। आपको एनीमिया डेवलप हो जाएगा तो आपका जो हीमोग्लोबिन का लेवल है वो नीचे आएगा और ऑक्सीजन की जो कैरिंग कैपेसिटी है जो यहां से वहां जाता है वो हमेशा नीचे की तरफ आएगी। तो इसलिए अगर iron डिप्लीट हुआ तो एनीमिया डेवलप हो जाएगा एंड कंसिक्वेंटली बहुत सारे सिम्टम्स आने चालू हो जाएंगे। वो कौन से सिम्टम्स हैं उनको जरा ध्यान से देखिए। आपको हमेशा थकान लगेगी, ऐसा लगेगा कि कुछ काम करने की ना ताकत है ना मन है। आपको डिजीनेस फीलिंग होगी, ऐसा लगेगा कि जैसे सिर हिल रहा है या चक्कर जैसे आ रहे हैं। आपको लगातार एक कमजोरी का एहसास होता रहेगा। इसके अलावा लोग बोलेंगे कि आप तो पीले पीले दिखाई दे रहे हैं या आप तो सफेद दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि आपकी जो स्किन है वो पेल दिखाई देने लगेगी। आप थोड़ा सा भी चलेंगे तो आपको धड़कन तेज होगी या पेल्पिटेशन होंगे क्योंकि आपकी पल्स तेज हो जाएगी। आपके जो हाथ हैं आपको ठंडे महसूस होंगे, हल्का फुल्का पसीना उसमें आ सकता है। अगर आपको एनीमिया है आप चलते फिरते हैं तो चूंकि ऑक्सीजन की जो एक कैपेसिटी है वो कम हो जाती है, तो बार-बार थ्रॉबिंग हेडेक होने की संभावना है कि बार-बार आपको सिर में दर्द होगा। इसके अलावा अगर आपको एनीमिया परसिस्ट कर रहा है तो बहुत सारे डाइजेस्टिव जो इश्यूज हैं या प्रॉब्लम्स हैं उनके आने की संभावना है। इसके अलावा अगर आपका हीमोग्लोबिन लो है, आपको एनीमिया है, तो आपका इम्यूनिटी का सिस्टम नीचे की तरफ चला जाता है। अगर इम्यूनिटी का सिस्टम नीचे जाएगा तो आपको बार-बार इंफेक्शंस पकड़ेंगे। इसके अलावा आपको ब्रेन की क्लैरिटी जो है ना वो कम हो जाएगी, आपको ब्रेन फॉग महसूस होगा, आपका मेंटल फोकस गड़बड़ होगा और आपको ऐसा लगेगा कि जो है ना मेमोरी है वो आपकी मेमोरी लो जैसी हो गई है एंड आपको चीजें याद नहीं रह रही हैं। जहां तक बच्चों का सवाल है, अगर लो iron स्टोर्स हैं, उनको एनीमिया डेवलप हुआ तो learning disabilities are quite common, तो इसलिए anemia becomes one of the very important issues. Now the question is कि आपको लो iron कैसे होगा, कहां से हो जाएगा। नंबर वन पर आता है कि अगर आप जो खाना खा रहे हैं उसमें iron की अमाउंट प्रॉपर नहीं है, अगर आपके खाने में iron की अमाउंट प्रॉपर नहीं है, इसका मतलब यह है कि आपकी बॉडी को एडिक्वेट iron मिल ही नहीं रहा है। If that is the situation तो आपको वास्तव में एनीमिया डेवलप होगा, iron डेफिशिएंसी डेवलप होगी, that is known as nutritional iron deficiency anemia. Now second one is कि अगर आपके जो इंटेस्टीन है उसमें कोई भी डिजीज प्रोसेस है जिसके चलते आपके जो इंटेस्टीन है, आपने जो खाना खाया उसमें से iron को एब्जॉर्ब नहीं कर पा रही है या iron को खींच नहीं पा रही है, तो आपकी बॉडी को iron मिलेगा नहीं। जैसे कि डिजीजेस होती हैं, जैसे सीलिएक डिजीज है, ट्रॉपिकल स्प्रू है, या फॉर दैट मैटर कोई भी मेल एब्जॉर्प्शन सिंड्रोम है, तो आपकी जो इंटेस्टीन है वो iron को ठीक मात्रा में एब्जॉर्ब नहीं करेगी, तो आपकी जो बॉडी है उसके अंदर iron की डेफिसिट हो जाएगी। iron की डेफिसिट होगी तो over a period of time आपको iron डेफिशिएंसी एनीमिया डेवलप हो जाएगा। द थर्ड पॉसिबिलिटी इज कि आपकी बॉडी में iron तो ठीक है, ब्लड बन भी ठीक रहा है, लेकिन आपकी बॉडी से iron लीक कर रहा है। लीक इन द सेंस कि इंटेस्टीन में कोई भी प्रॉब्लम है जिसके चलते बार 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 थोड़ा थोड़ा लीक कर रहा है, जैसे पॉलिप्स पड़े हुए हैं, अल्सर पड़ा हुआ है, टीबी जैसा इंफेक्शन पड़ा हुआ है, तो उसमें से इंटेस्टीन में से ब्लड लीक कर रहा है, तो उसके चलते iron की कमी हो जाएगी। ऐसे ही इन फीमेल्स अगर पीरियड्स में बहुत ज्यादा हेवी ब्लीडिंग होती है, हर महीने होती चली जा रही है, तो over a period of time iron deficiency anemia females को डेवलप हो जाता है। साइंटिफिकली ऐसा माना जाता है कि जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती है तो iron की जो एक आई मीन पॉसिबिलिटी है iron डेफिशिएंसी की, वो हमेशा बढ़ती है। और ओवरऑल अगर आप कम खाना खाते हैं तो भी iron डेफिशिएंसी की जो पॉसिबिलिटी है वो बढ़ती है। नाउ रोज आपको कितना iron चाहिए, कितना खाना है आपको iron? जहां तक मेल्स का सवाल है, साइंटिफिकली ऐसा माना जाता है कि आपको 8 मिलीग्राम पर डे लेने की जरूरत है, 8 मिलीग्राम पर डे। जहां तक फीमेल्स का सवाल है, between the age of 19 and 50 years ये जो अमाउंट है डबल हो जाती है। That means you need around 18 milligrams per day.
और अगर प्रेगनेंसी है तो ये ट्रिपल हो जाती है, that means you need around 27 milligram per day. तो मेल्स में 8 milligram, females of the reproductive age group 18 milligram and pregnant females around 27 milligrams. जहां तक 50 इयर्स के बाद की फीमेल्स का सवाल है, वहां पर जो iron का आई मीन रिक्वायरमेंट है वो ऑलमोस्ट मेल्स के बराबर हो जाता है, that is around 8 milligram per day. Now अगर आप वेजिटेरियन हैं, अगर आप वेजिटेरियन हैं तो देखिए जो वेजिटेरियन के सोर्स हैं iron के, उनको पुअर सोर्स माना जाता है। जो अच्छे सोर्स हैं वो वास्तव में नॉन वेजिटेरियन सोर्सेज हैं, चाहे फिश हो, चाहे चिकन हो, चाहे मीट हो, इसमें जो iron होता है उसको बॉडी इजीली एब्जॉर्ब कर सकती है। लेकिन जो iron आपको वेजिटेबल सोर्सेज से मिलता है उसकी एब्जॉर्प्शन, एब्जॉर्प्शन की जो प्रोसेस है वो इतनी इफेक्टिव नहीं होती है। तो साइंटिफिकली ऐसा माना जाता है कि जो लोग वेजिटेरियन हैं उनको जो iron का इंटेक है ऑलमोस्ट डबल करने की जरूरत है। इसके अलावा डाइट में आप अगर सिट्रस फ्रूट्स लेते हैं जिसमें विटामिन सी ठीक मात्रा में होता है, तो जो citrus fruit and vitamin C है ये iron का जो एब्जॉर्प्शन है इसको हेल्प करने की ताकत रखते हैं। इसलिए iron रिलेटेड जो ना आपको वेजिटेबल्स तो लेने की जरूरत है, लेकिन विटामिन सी रिलेटेड फ्रूट्स को भी अपनी डाइट में शामिल करना चाहिए। नाउ अगर हम फूड सोर्सेज की बात करें तो beef liver, lean meats, sea foods, poultry foods, poultry, these are the good sources. जहां तक बीन्स का सवाल है, राजमा, लेंटिल्स एंड पालक जैसी चीजें, they are very good sources. जहां तक नट्स का सवाल है, सीड्स का सवाल है, dry fruits, they are also very very good sources. But by and large जो ग्रीन लीफी वेजिटे-, लीफी वेजिटेबल्स हैं इनमें iron काफी मात्रा में पाया जाता है। हमारे यहां रोजमर्रे में जो गुड़ खाया जाता है या जेगरी है वो iron का काफी अच्छा सोर्स है। जो पामग्रेनेट है या अनार है वो iron का अच्छा सोर्स है। जैसे बीट रूट है या चुकंदर है वो iron का अच्छा सोर्स है। ऐसे ही जो खजूर है या डेट्स है, they are also good source of iron. And ऐसे ही जो पालक हम रोज खाते हैं, मैं आपको बताता हूं कि it's a very very good source of iron, utilize it. Now अगर iron की डेफिशिएंसी है तो कभी आपको सप्लीमेंट लेने पड़ेंगे। जो सप्लीमेंट है वो कई सारे फॉर्म्स में आते हैं, टेबलेट्स में आते हैं, सिरप्स में आते हैं, इंजेक्शंस में आते हैं। लेकिन ये बात सही है, जब आप ओरल iron लेते हैं तो उससे कुछ प्रॉब्लम्स आती हैं। जो पेट या स्टमक है उसमें क्रैम्प्स आ सकते हैं, कॉन्स्टिपेशन की टेंडेंसी आ सकती है, कभी-कभी नौशिया या डायरिया आने की भी टेंडेंसी आ सकती है। साइंटिफिकली ऐसा माना जाता है कि इवन if आपको सप्लीमेंट की जरूरत है तो भी आपको किसी भी हालत में 45 मिलीग्राम पर डे से iron ज्यादा नहीं लेना चाहिए। इसका मतलब है कि 8 मिलीग्राम पर डे तो रिक्वायरमेंट है, लेकिन अगर आप सप्लीमेंट भी ले रहे हैं तो भी 45 मिलीग्राम पर डे को क्रॉस नहीं करना चाहिए। अगर आपको प्रेगनेंसी है, जो फीमेल्स जो प्रेग्नेंट हैं उनको वास्तव में जो बेबी का जो न्यूट्रिशन है उसके लिए iron का जो रिक्वायरमेंट है वो प्रेगनेंसी में हमेशा ऊपर की तरफ रहता है। अगर एनीमिया है ड्यूरिंग द प्रेगनेंसी, तो साइंटिफिकली ऐसा माना जाता है कि जो बेबी का वेट है वो नीचे तरफ हो सकता है। जो low birth weight is always related to anemia in the pregnant females. ऐसा भी माना जाता है कि अगर प्रेग्नेंट फीमेल को एनीमिया है तो जो फीटस है उसको डेवलपमेंटल जो इश्यूज है उनको होने की संभावना ज्यादा है। नो, क्या जो इन्फेंट्स होते हैं या बेबीज होते हैं छोटे, उनको iron ठीक मात्रा में मिलता है? अगर हम ओवरऑल स्टडीज को देखें वर्ल्ड ओवर, तो ऐसा माना जाता है कि 10% इन्फेंट्स एंड टॉडलर्स, 10% in infant and toddlers, इनको जो iron है वो एडिक्वेट अमाउंट में नहीं मिलता है। That's very important. Number two, all those babies जो जिनके जो बर्थ हुई और वो लो बर्थ वेट थे, वो ज्यादा रिस्क में होते हैं iron डेफिशिएंसी एनीमिया के। इवन फुल टर्म जो इन्फेंट्स हैं उनको भी iron डेफिशिएंसी एनीमिया होने का जो खतरा है वो हमेशा बढ़ता है। तो इसलिए जो इवन जो बेबीज हैं, टॉडलर्स हैं, इन्फेंट्स हैं, वो भी iron डेफिशिएंसी से इम्यून नहीं है। तो अगर जो बेबी की एक्टिविटी आपको स्लगिश लगती है या आपको बच्चा पेल दिखाई देता है तो आपको अपने पीडियाट्रिशियन से कंसल्ट करने की जरूरत है। Get the blood test done and look into कि कहीं इसे iron डेफिशिएंसी एनीमिया तो नहीं है। तो जहां तक iron का सवाल है, ये हमारी बॉडी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको हीमोग्लोबिन बनाने के लिए चाहिए, मायोग्लोबिन बनाने के लिए चाहिए। इसका जो सोर्सेस को हम देखें तो non vegetarian sources are equally important as the vegetarian sources. तो जहां तक iron का सवाल है, is one of the very important mineral which your body needs. अगर आप समझते हैं कि iron के requirement, utility and symptoms of its deficiency, इसको समझने में ये वीडियो आपको हेल्प करता है, इसको जरूर शेयर करें। मैं dr v k mishra from gastro liver hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.